खजूर यानी कि dates की बेनिफिट्स तो बहुत सारे हैं और बादाम यानी कि आलमंड्स इसके भी बेनिफिट्स बहुत सारे हैं। तो चलिए आज हम बनाते हैं dates और आलमंड की मिल्क शेक। इसे बनाना बहुत आसान है। तो welcome back to Ladies Dunia channel. खजूर खाने से हड्डियों को मजबूत रखता है और खजूर खाने से तुरंत ताकत भी मिलती है। इसमें पर्याप्त मात्रा में ग्लूकोज, फ्रुक्टोज और सुक्रोज पाया जाता है। अगर आप अंडरवेट है तो वज़न बढ़ाने के लिए भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो और आलमंड्स के भी बेनिफिट्स तो बहुत सारे हैं। आलमंड्स यानी कि बादाम, इसे खाने से ओवर ईटिंग को रोकने के लिए मदद करता है क्योंकि इसमें मौजूद प्रोटीन और मिनरल्स आपके पेट को देर तक भरा रखता है। मैंने यहाँ पे आलमंड्स को अच्छी तरीके से सोख के रख दिया है। ओवरनाइट के लिए मैं इसे सोखने वाली हूँ। और यहाँ पे ले लिया है खजूर यानी कि dates. ये सीडलेस dates है और इसे छोटे-छोटे ऐसे पीसेस में कट कर रही हूँ। इसे कट कर दिया है। तो मैं इसे थोड़ा सा गुनगुना पानी यानी कि हॉट वाटर आप इसे छू सकते हैं, ऐसे पानी के अंदर इसे रखने वाली हूँ। एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है और यहाँ पे इसके अंदर वन कप तक मैं इसके अंदर पानी ऐड कर रही हूँ और यहाँ पे इसे आधा घंटे के लिए सोखने के लिए रख देंगे। और बादाम यानी कि आलमंड्स जो है ये ओवरनाइट सोक करके रेडी हो चुका है। तो इसे मैंने वाटर को डिस्कार्ड कर दिया है। और इसकी जो स्किन रहती है यानी कि इसकी जो हस्क रहती है, इसे आसानी से आप इसे निकाल सकते हैं क्योंकि ये अच्छी तरीके से भीग गया है। तो यहाँ पे मैंने पंद्रह तक अप्रोक्सीमेटली पंद्रह तक आलमंड्स को ले लिया है और एक मिक्सी जार के अंदर डाल के इसे थोड़ा सा ब्लेंड कर देती हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कोर्स पाउडर होके रेडी हो चुका है और dates को हाफ एन आवर सोक करके हो चुका है। इसे भी मैं मिक्सी के जार में अंदर डाल रही हूँ और इसकी पानी भी बहुत अच्छी रहती है तो हाफ डाल देते हैं और हाफ कप यहाँ पे मिल्क ऐड कर रही हूँ। तो हम सारे इस चीज़ों को अच्छी तरीके से ब्लेंड कर देंगे। शुगर ऐड करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि dates जो है काफ़ी स्वीट रहती है। मिल्क शेक जो है बन के रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही डिलीशियस, क्रीमी और अच्छी आलमंड dates की मिल्क शेक बन के रेडी हो चुकी है। बादाम डायबिटीज़ डायबिटीज़ में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और Ladies Dunia चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक आप बेल आइकन को भी ज़रूर दबा के रखिए ताकि ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस आप मिस ना कर पाएंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।